ओम हन्मते नमा नमस्कार मित्रों मैं अविरलत्रवेदी और आप देख रहे हैं मेरा यूटूब चैनल लेथी मित्रों आज बात करते हैं सापताहिक रासफल की दिनांग 19-3-2021 से दिनांग 26-3-2021 तक कैसा रहेगा हमारी 12 रासियों का भविस इसके बारे में आज चर्चा करते हैं सुरुआत करते हैं रासी चक्र की प्रिथमरास अर्थात्मेक रास से इस अपता स्वास्तिके पर सजग रहें मौसम होगा देव दर्सन की अभिलासा पौन होगी रासी चक्र की दितियरास अर्थात प्रकरास इस सपताह स्वास्ति अच्छा रहेगा आर्थिक विकास का कोई नया मार्थ प्रसस्त होगा पारिवारिक दाइत्तों की पूर्ति होगी ग्रहवपयोगी वस्तूओं में होगी धार्मिक यात्रा के योग बन रहे हैं रासी चक्र की तिती रास अर्थात में थुन्रास इस अपता स्वास्ते सामाने रहेगा आर्थिक स्थित में उतार चड़ाओ संभव है जीवन इस्तर में ब्रद्ध होगी राजद्वार से उपहारवा संवान का लाप प्राप्त होगा विदे से यात्रा के योग बन रहे हैं रासी चक्र की चतुर्थ रास अर्थात करकरास इस अपता स्वास्ति के पर सजग रहे मौसमी खासी जुखाम हो सकता है आर्थिक स्थित में सुधार होगा रोजगार के आउसरों में ब्रद्ध होगी संतान के दायतु की पूर बिरोधी परास्थ होंगे राजद्वार से उपहरवा सम्मान का लाव पराप्त होगा देवदर्सन की अभिलासा पूर्ण होगी। रासि चक्र की छठी रास अर्थात कर्ण्या रास इस अपता स्वास्ति के पर सचेत रहें। आर्थिक प्रकत होगी। आकस्मिक धनलाब के योग हैं। पारिवारिक उत्तरदाईतों की पूर्ट होगी। भूराजस्व सम्मंधी मामलों में सफलता प्राप्त होगी। विदेश यात्रा के योग बन रहें। रास इचकर की सात्मी रास अर्थात तुला रास इस अपता स्वास्ति के पर सचेत रहें। मौसमी रोग हो सकते हैं, उदर वा नेत्र विकार के प्रिस सजग रहें, तामपत्य सुख में ब्रध्य होगी, आकस्मिक धनलाब के योग बन रहे हैं, संतान के संबन्द में सुखत समाचार प्राप्त होगा, इस्थानांत्रन वा पदोन्नत के योग भी बन रहे हैं रासी चक्र की आठ्मीरास अर्थात ब्रष्चिक रास, इस सप्ताह स्वास्थ अच्छा रहेगा, आर्थिक इस्थित में सुधार होगा, जीवन साती का सहयोग वा साने दिप्राप्त होगा, किसी बड़ी उपलब्द की संभावना है, उधार गया धन प्राप्त होगा, जीवन इफ्तर में ब्रद्ध होगी, रासी चक्र की दस्मीरास अर्थात मकर रास, इस सप्ताह स्वास्थ अच्छा रहेगा, आर्थिक उन्नत होगी, सासन सप्ता का सहयोग प्राप्त होगा, रासी द्वार से सम्मान की प्राप्त होगी, चली आ रही समस्याओं का अंत धार्मिक यात्रा के जोग बन रहे हैं, रासी चक्र की द्यार्मिरास अर्थात को मकर रास, इस सप्ताह स्वास्थे उत्तम रहेगा, आर्थिक प्रगत् होगी ग्रही इस्थित में परिवर्थन के कारण यस में ब्रद्ध होगी संतान के दाइतु की पूर्थ होगी विदेश यात्रा के योग बन रहे हैं मित्रों यह तह हमारा साब्ताहिक राजफल जो की दिनांग 19.03.2021 से दिनांग 26.03.2021 तक हमारी समस्त बारा रासियों पर प्रभावी रहेगा मित्रों अगर हमारे वीडियोज आपको अच्छे लग रहे हैं तो कपया लाइक करिए सेयर करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब होसे करिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद बहुत बहुत आभार नमस्कार